तो हमने Amazon की Great Indian Festival Sale से हमने Amazing Royal and Field की Rider Jacket को परचेस कर लिया है वो भी Amazing Price पे तो चैनल पे पहली बड़ी आए हैं तो प्लीज डू लाइक शेर और सब्सक्राइब तो इस चैनल जैसा कि आपने हमारा प्रीविएस वीडियो देखा हमने Royal and Field Scram को प्रीद लिया है अब हम उसके रिलेटिड राइडिंग गेर्ड एंड उसकी अक्सेसरी को परचेस कर रहे हैं और अभी हम एमाजॉन की Great Indian Festival सेल से बहुत ही अमेजिंग Royal and Field की राइडिंग जैकेट को परचेस कर लिया है अब हम उसको अन्बॉक्स करेंगे यह है जैकेट कनॉक्स का 5 years की वरेंटी मिलेगी यह Royal and Field की है यह राइडिंग जैकेट और इसकी MRP है 4950 Royal and Field की जैकेट यह है कुछ इस तरह से दिखेगी बहुत ही अमेजिंग कलर डार्क ग्रे और लाइट ग्रे का कॉंबिनेशन है I think यह अपनी बाइक के साथ बहुत ही अमेजिंग हैसिंग करेगी तो अभी हम इसको पहन कर दिखाते हैं और है और एब करें आप कर दो कर दो कर दो कर दो बताईए दोस्तों देखने में कैसी लग रही है यह राइडिंग जैकेट के यहां पर भी प्लास्टिक की शील्ड लगी है शॉल्डर के भी प्लास्टिक की शील्ड है दोनों तरफ है और दोनों शॉल्डर पे है यह आपको प्लेन नेट वाली थोड़ी सी मतलब जैकेट है यहां पर भी इसकी बैक में भी थोड़ी सी सुपोर्ट है प्लास्टिक की तो देखने में और प्रोटेक्शन वाइस तो ठीक लग रही है मेरको तो इसकी जो रॉयल एंट फील्ड की बैजिंग है यहां पर और यहां पर कुछ देखेंगे अपने नाम का मिल जाएगा तो से 3200 रुपीज की परचेस करी है वट एअमेजिंग प्राइस इस प्राइस में आपको रॉयल एंट फील्ड की कोई भी जैकेट नहीं मिलेगी हालागी उपर तो आप कितना भी जा सकते हैं लेकिन इस प्राइस रेंज में आपको एक अदी और मिल जाएगी लेकिन रॉयल जब इसनी राइडिंग करेंगे तो बतानी क्या ही होगा तो दोस्तों यह थी ब्रॉयल एंट फील्ड की राइडर जैकेट जिसको हमने अभी अन्बॉक्स किया और अब हम इसको अपनी राइड में पहनेंगे तो आपको यह अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आपको दिखाता हूँ राइडिंग ग्लव्स यह है प्रो बाइकर के राइडिंग ग्लव्स जो मैंने पहले ही मंगवा लिये थे क्लिप कार्ट से शायद और किये थे अल्मॉस्ट तूफिटी रूटीज के तो यह काफी बढ़िया इनकी प्रोटेक्शन दी गई है बैक सा अच्छे से मतलब हैंड को बहुत बढ़िया प्रोटेक्ट किया मेरे साइज के एकॉर्डिंग लिए थोड़ा सा छोटा लगा मुझे कि हैंड मेरा अच्छे से खुल नहीं रहा लेकिन फिटिंग और अभी मैंने इसको 2-4 राइट्स में पैन लिया है तो यह ठीक लग रह और अभी मैं आपको दिखाता हूँ नी गार्ड अभी मैंने राइडिंग स्पेंट तो कोई नहीं लिया है लेकिन मैंने यह नी गार्ड अल्रडी पहले से ही ऑर्डर कर रखे थे क्योंकि मुझे मालूम था मैं एक निन बाइक जरूर लूँगा और जब भी मेरे को कोई अ कर देता हूँ और यह क्वालिटी वाइस तो मतलब ओके हैं मैं ज्यादा बढ़िया नहीं कहुँगा लेकिन मैंने इसको एक राइड में पहना है तो वह अच्छे से नीच से आ गए थे और मेरी चलो नीचे इसकी लेंस बढ़ी है तो ज्यादा नीचे तक नहीं गए सेंट अगर बैठना है तो ऐसे अगर खड़े हो जाएंगे तो ऐसे हो जाएंगे इसका लिंक भी शायद मेरे पास नहीं होगा लेकिन आपको एमाजोन या फ्लिपकार पे जो भी बढ़िया मिले तो आप ले सकते हैं बजट के अकॉर्डिंग है यह मैक्सिम तो बहुत और उपर बजट में चले जाएंगे लेकिन आपको जिस जो बजट अर्षा लगे उच्ट वो ले सकते हैं एक्स्ट जो आइटम हमने परचेस की है वो है बैंडनाज यह बैंडनाज हमने एमाजोन से परचेस करें हैं 275 रूपीज के और इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन सोक करने में और ये मेरे को बहुत ही यूसफुल प्रोड़क्ट लगा क्यूंकि मैंने इसको दो राइट्स में पहना है और इसने मेरा पूरा पसीना सोक लिया तो इससे वेरी गुड प्रोड़क्ट और आपको बड़ी कॉम्बो डील में 10 बैंडनाज 275 में मिल जाएंगे तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ माइक्रोफाइबर क्लोड जो हमने एमदोन से परचेस किया है कॉम्बो का पैक 3 का अल्मूस 300 रुपीस ते इस तरह के 3 माइक्रोफाइबर क्लोड साथ को मिल जाएंगे इससे हम अपनी बाइक और हेलमेट को रेगुलर की लिंकरेंगे इसका लेक भी मापको description box में देदेंगा